हलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों आप सभी का आज की क्लास में स्वागत है आज की क्लास जो है एक्जाम के पॉइंट ओफ यू से वेरी वेरी इंपोर्टेंट होने वाली है इससे रिलेटेट कुशन एक्जाम में पूछे जाएंगे तो आज का हमारा जो टोपिक है ये होने भाला है भारत के सबी जितने भी 28 राजे और आठ केंडर साशित प्रदेश है उनके बारे में हम डिटेल में देखेंगे कि वहाँ पे कौन सी राजदानी है कौन से वहाँ पे मुख्यमंत्री वर्तवान में कारियरत है कौन सी पार्टी वहाँ पे है कौन सी पार्टी से कौ जितने भी राज्ये हैं, उनके इस तापना दिवस एक्जामें पूछे जाते हैं, तो इन सब को हम इस क्लास में कवर करने वाले हैं, तो क्लास से लाज तक जरूर जुड़े रहें, और ये क्यूशन आप इनको पेपर पेन लेकर बेठिए और इनको आप साहसात में लिखते जाएगे, जो आपकी एक्जामें इनको रिवाइच करने में आपको प्रोग्лом मी आएगी, सारे राज्ये जितने भी इनके बेशिक क्यूशन बढने वाले वो आप एक साथ नोर्थ बना लीजे, ताकि एक्जामें रिवाइच करने में कोई प्रोग्लम ना हो, क्लास को एक इसने भी 28 राज्ये हमारे, उनकी राजदानिया कौन सी है, तो देखते हैं, ये हमारी भारत का मेप है, लेटेस जो है, और देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं, पहला क्यूशन देखिए, हमारा पहला क्यूशन क्या है, क्यूशन पढ़िए और इसका आंसर बताइए, पहला क्यूशन है, राजस्तान की राजदानी कौन सी है, जल्दी से आंसर कॉमेंट करके बताइए, राजस्तान की राजदानी कौन सी है, उप्सन आपके सामने है, जल्दी जल्दी आंसर कॉमेंट किजिए, ए है जेसल मेर, बी बाड मेर, सी कोटा और डी जेपूर, तो इ पर जो मुख्य मंत्री बनाए गया है वो कौन है तो क्या होगा मुख्य मंत्री किनको बनाया गया है राजस्तान के अभी अभी चेंज हुए है जो जितने भी राज्ये हैं इम्पोर्टेंट जिनके अभी अभी राज्ये जो मुख्य मंत्री है जिनको चेंज किया गया है या इनकी सरकार अभी राज्यों में बनी है तो वो important question होने वाले जो भी exam आने वाला है SSEJD का, CGL का, CHSL का, जो भी Delhi Police ये सब भी परिक्षाओं के लिए important है तो आप class से बने रहिए last तक तो बताइए अभी राजस्तान के जो मुख्य मंत्री है किन को बनाया गया है तो किन की सरकार है अभी देखिए ये बनाये गये है भजनलाल सर्मा को कौन सी पार्टी है भारतिय जनता पार्टी से जो है भजनलाल सर्मा को राजस्तान का मुख्य मंत्री बनाये गया है इसके अलावा राजस्तान में उख मुख्य मंत्री भी बनाए गया है वो देख लेजी एक बार कौन कौन है दिया कुमारी और प्रेम चंद बेर्वा किन को बनाए गया है दो उख मुख्य मंत्री है दिया कुमारी और प्रेम चंद बेर्वा को राजस्तान में उख मुख्य मं यहां पर इसकी स्ताफना कब हुई थी हाँ राजे सबा सीट कितनी है? दस यहां पे राजे सबा सीट है, इसके इलावा विधान सबा सीट 200 है और कौन से पार्टी कारियरत है? वटपान में राजस्तान में भारतिय जनता पार्टी कारियरत है और मुख्यमंत्री कौन है? भजनलाल सर्मा को अभी इन राजस्तान का मुख आपको revise करने में कोई problem ना हो, बढ़ते हैं आगे की question की ओर, अभी जो latest में जितने भी राजों के मुख्य मंत्री चेंज हुए हैं, उनको पहले cover करते हैं, तो इसका answer बताईए, question में क्या है, और answer बताईए इसका, question देखिए, मद्य प्रदेश की राज़दानी कोन सी है, उप्सन दे रहे के हैं, A. भुपाल, B. भुनेश्वर, C. लखनाव, D. जैपुर, तो मद्य की राज़दानी कोन सी है, इसका answer क्या होगा, सब लोगो comment करके बताईए, मद्य प्रदेश की जो राज़दानी है, वो है भुपाल कोन है बोवाल यहां की राजदानी है और मुख्य मंतृ इंको बड़ा गया है यहां पर यह कुवने है D मुख्य मंत्री है वहरे की मद्ध्रदेश में चाहिकी मद्ध्रदेश के तुम श्मला सब्सक्राइब कौन है यहां की मद्ध्रदश के र chopper कौन है, यह है मंगू भाई च्छगन भाई पटेल जो मद्दे प्रदेश के राज़ेपाल है, और इसका स्तापना दिवस कब मनाया जाता है?, एक नवंबर को कभ हुई थी स्तापना इक नवंबर उनिस सु चपन को मद्दे प्रदेश की स्तापना की गई थी तो इस तापना दिवस है ये एक नवंबर को मनाया जाता है यहाँ पे लोग सबा सीट कितनी है मद्दे प्रदेश की लोग सबा सीट है 29 और राजे सबा सीट कितनी है 11 है विधान सबा सीट कितनी है 230 है और पार्टी कौन सी है यहाँ पे भारतिय जनता पार्टी है वो कारियरत है और मुख्य मंत्री कौन है? मौहन यादव जो जितने भी अभी जितने जो राज्यों में चुना हुए है और वहां पे जिन-जिन मुख्य मंत्रियों को निउप्त किया गया है वो सारे आपको याद होने चाहिए क्योंकि अभी चेंज आया है तो ये exam में आपके जरूर आएगा, ये question आपको जरूर देखने को मिलेंगे, इसलिए ये class को बनाए गई है, अगर आपने class को अभी तक like नहीं किया है, तो like कीजिए और class को last तक जरूर देखिए, सारे question आपको इसी class में मिल जाएंगे, तो इसका answer बताइए. 36 गड की राजदानी कौन सी है? क्या होगी 36 गड की राजदानी? A. राइपूर, B. भुपाल, C. अमरावती, B. जरूर, तो 36 गड की राजदानी कौन सी है? कौन सी है 36 गड की राजदानी? answer comment किजिए. जल्दे से बताईए 36 गड़ के राजधानी है ये है राईपूर कौन सी है राईपूर है और यहाँ पर राज़ेपाल कौन है 36 गड़ के राज़ेपाल कौन है ये है विश्वे भूशन हरी चंद्रन कौन है विश्वे भूशन हरी चंद्र है वो 36 गड़ के राज़ेपाल है म किन कु बनाया गया है ये विश्नोडेवराय को जो है 36 गड के मुख्यमंतरी नुख्ट किया गया है कौन से पार्टी से है भारतिये जनता पार्टी से है अब देखे 36 गड का स्ताप्ना देवस कब मनाया जाता है एक नवम्बर को इसकी स्तापना कब की गई थी? एक नवम्बर 2000 को चतिस गड़ की स्तापना की गई थी तो स्तापना दिवस है ये एक नवम्बर को मनाये जाता है लोग सबाशीट कितनी है? चतिस गड़ की 11 है और राजे सबाशीट कितनी है? 5 है विदान सबासिट है वो 90 है और कौन सी पार्टी कारियरत है भारतिय जनता पार्टी 36 गड़ में कारियरत है और मुख्यमंत्री कोन है इस पार्टी से ये है विश्णो देवरा ये देख लिजे मैप में 36 गड़ की स्तिती तो ये सारे आपको कवर हो गए होंगे याद लिख ल विदान सबासिट इस अभी परिक्षाओं के लिए इंपोर्टेंट है रेलवे के लिए भी जितने भी एक्जाम है उनमें ये कुशन जरूर बनेंगे आपके तो सभी परिक्षाओं के जो भी आप जिस परिक्षा के त्यारी कर रहे हो वो सभी परिक्षाओं के लिए इंप बढ़ते हैं आगे तेलंगाना की राजधानी कौन्सी है तो कौन्सी है तेलंगाना की राजधानी आंसर बताइए जल्दी से तेलंगाना की राजधानी कौन्सी है option दे रखे हैं बैंगलूरू, तिरिवननपूरम, कोहिमा और हैदराबाद, तो तेलंगाना की राजधानी कौन सी है, answer जली जली कॉमेंट कीजिए, तेलंगाना की राजधानी कौन सी है, तो ये है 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 हैदराबाद कौन सी है, हैदराबाद जो है तेलंगाना की राजधानी ह यहां पर राज्यपाल कौन है? यह है तमिल साइज सुन्दर राजन कौन है? तमिल साइज सुन्दर राजन जो है यहां की राज्यपाल है. मुख्य मंत्री किनको बनाए गया है? रेवन्त रेडी किनको? तेलंगाना के मुख्य मंत्री है वह कौन है? रेवन्त रेडी है? कौन की गई थी, ये हुई थी, दो जून दो हजार, चोदा को कब की गई थी, दो जून दो हजार, चोदा को जो है, तेलंगाना की स्तापना की गई थी, लोकसभा सीट कितनी है, यहां पे, 17 यहां की लोकसभा सीट है, राज्य सबा सीट कितनी है, 7 है, विधान सबा सीट कितनी है, 119 है इसके अलावा विधान परिसद भी है जिन दिन राज्यों में विधान परिसद है उनके भी आपको सीट की संक्या याद रखनी है तो यहाँ पे विधान परिसद की सीट कितनी है ये है 40 कितनी है 40 जो है विधान परिसद की सीट है कांकि तेलंगाना की और पार्टी कौन सी है ये है भाटे रास्टी कॉंग्रिस पार्टी से कौन है रेवन्त रेडी जी जो है तेलंगाना के मुख्य मन्द्री है तो ये इससे important point हुए तेलंगाना से ये basic point है next question क्यों बढ़ते हैं इसका answer बताईए question देखे आंसर बताईए question में है मिजोरम की राजदानी कौन सी है answer बताईए जल्दी जल्दी कौन सी है सारी राजदानी आपको पता होनी चाहिए तो राजदानी उसे related जितने भी question है जल्दी जल्दी से आप इसका option है वो comment में बता दीजिए इसका answer बताईए क्या होगा मिजोरम की राजदानी है ये कौन सी है आईजोल है कौन सी है मिजोरम की राजदानी आईजोल है राजेपाल कौन है मिजोरम में ये है हरी बाबू कमबपती कौन है हरी बाबू कमबपती है ये मिजोरम के राज्यपाल है, मुख्य मंत्री कौन नुक्तिय है? ये है लालदू होमा कौन है? लालदू होमा है, वो मिजोरम के मुख्य मंत्री निफ्त किये गए है, कौन सी पार्टी से? ये है जोरम पिपुल्स मुव्मेंट पार्टी है, कौन सी है? जोरम पिपुल्स मु बुप के स्टापना की आपकते हैं। बढ़ते हैं आगे के क्यूशन में क्यूशन है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है इसका आंसर क्या होगा A. सिमला, B. फुफरी, C. रैनी ताल, O. D. धर्मसाला तो हिमाचल प्रदेश की राजदानी कौन सी है ये देखे हिमाचल प्रदेश की स्तिति इसका आंसर क्या होगा हिमाचल प्रदेश की राजदानी है ये है सिम्ला कौन सी है सिम्ला है सितकालीन राजदानी कौन सी है यहां की धर्मसाला है और गृष्मकालीन जो है ये है सिम्ल तो हिमाचल प्रदेश के कितनी राजदानी है? दो राजदानी है सित कालीन और गृष्म कालीन दोनों याद रतनी है सित कालीन पूछे तो धर मिसाला है राज्येपाल कौन है? शिव पृताब सुखला कौन है? सिव फृताम सुकला है ये है राज्येपाली हां के हिमाचल परदेश के मुख्य मंत्री कि इनको निख किया गया है सुक्विंदर सुक्कु कौन है सुक्विंदर सिंह सुक्कु है कहां के मुख्य मंत्री है ये है हिमाचल परदेश के स्तापना दिवस कब बनाय जाता है 25 लोग सबा सीट कितनी है यहां पर चार जो है हिमाचल परदेश की लोग सबा सीट है राजी सबा सीट यहां पर तीन है और विधान सबा सीट जो यहां की है 68 इतनी है 68 जो है यहां की विधान सबा सीट है पार्टी कौन सी है यहां पर राष्टिये कॉंग्रिस पार्टी कारिय कहां पर हिमाचल परदीश में रास्टिये कॉंग्रेस पार्टी कारियरत है एक्जाम में क्यूशन बनते हैं कि कौन से राजे में कौन सी पार्टी कारियरत है तो कौन सी है यहां पर रास्टिये कॉंग्रेस पार्टी से सुख्विंदर सिंग सुख्वु है यह हिमाचल परद बी चंडिगड़ तो हरियाना की राजदानी है ये है चंडिगड़ कौन सी है चंडिगड़ है और यहां पे राज्येपाल कौन है ये है बंडारू दत्तात्रे कौन है हरियाना के राज्येपाल बंडारू दत्तात्रे है और यहां के मुख्यमंत्री कौन है मनुहर लाल खटर जी है वो हर्याना की मुख्यमंत्री है कौन से पार्टी से है ये है भारतिय जनता पार्टी से तो हर्याना में भारतिय जनता पार्टी कारियरत है और मुख्यमंत्री कोन है मनुहर लाल खटर जी है स्टापना कब हुई थी हर्याना की स्टापना एक नॉबर 1966 में की गई थी औ और यहां पे लोग सभा सीथ है, वो 10 है, राज्य सभा सीथ यहां की 5 है और विधान सभा सीथ यहां पे 9 की है, यह हर्याना से इंपोर्टेंट पॉइंट हुए, यह आप लिख लीजिए, बढ़ते हैं आगे के कुशन में, यह देखिए मैप में हर्याना की स्थिति में भी द पंजाब की राजधानी कौन सी है, और पंजाब की राजधानी कौन सी है, पंजाब की राजधानी कौन सी है, तो इसका आंसर है चंडिगड कौन सी है, चंडिगड जो है पंजाब की राजधानी है, यहां पे राजधानी कौन है, बनवारी लाल पुरोही जी है, वो पंज पंजाब के राज्येपाल है, मुख्य मंत्री है, यहां पर भगवन तमान कौन है? भगवन तमान जो है, आम आदमी पार्टी से पंजाब में मुख्य मंत्री है, और स्तापना कब हुई थी? एक नॉनबर उनिस सु चाहसट इसवी में पंजाब की स्तापना की गई थी, यहां पे लोग सबासीट 13 है और राज्य सबासीट यहां पे 7 है और विधान सबासीट यहां की 117 है यह पंजाब से important point हुए जो एक्जाम में पूछी जा सकते हैं आगे की किशन क्यों बढ़ते हैं इसका answer बताईए किशन देखिए ऐसे ही किशन पूछे जाने वाले हैं तो आपको यह basic point तो याद करने ही पड़ेंगे इसके अलावा भी आपको याद करने हैं तो वो हम topic wise class से लाएंगे उसमें आपको cover करवा दिया जाएंगे लेकिन अभी फिलाल यह basic point है सारे रज्यों के एक साथ लिख लिजे लोग सबासित राजे सबासित विदान सबासित यही एक्जाम में पूछे जाएंगे तो देखिए उत्राखंड की राजदानी कौन सी है ओप्शन में है ए नेनी ताल बी दहरादून सी पंड़ी और बी सिमला तो उत्राखंड की राजदानी कौन सी है आंसर क्या होगा इसका यह है क्या है दहरादून कौन सी है उत्राखंड की राजदानी दहरादून है यहा ग्रिसमकालीन और सीथकालीन राजदानी अभी आपको याद रखने हैं तो उत्राखंड की जो सीथकालीन राजदानी है ये दहरा दून है और गेट सेंड जो है ग्रिसमकालीन राजदानी है इसके लावा राज्येपाल कौन है याप पे उत्राखंड के राज्येपाल जो है यह है लाप्टिनेंट जनरल गुर्मीत सिंग और मुख्य मंत्री कौन है पुसकर सिंग धामी है जो उत्राखंड के वर्तमान में मुख्य मंत्री है कौन सी पार्टी से है भारतिय जनता पार्टी से पुसकर सिंग धामी जो है उत्राखंड के मुख्य मंत्री है उत्राखंड क कितनी है पांच है राजे सभा सीट कितनी है तीन है और विधान सभा सीट यहां की सत्तर है कितनी है लोग सभा सीट पांच है राजे सभा सीट तीन है और विधान सभा सीट यहां की सत्तर है और कौनसी पार्टी है भारतिय जनता पार्टी उत्राखन में अभी कारियरत है जिस का आंसर क्षिशन में दे रखा है महाराष्ट्र के राजडानी कौन सी है तो क्या होगा इसका आउप्जन है a-fryomai b-oney c-kanapur और d- valodra तो नहीं महाराष्ट्र के जो राजडानी है यह मुंभई कौन सी है मुंभई यहां की राजडानी है राजे पाल कौन महाराष्ट के राजेपाल कौन है ये है रमेश बेस कौन है रमेश बेस यहां के राजेपाल है मुख्यमंत्री कौन है महाराष्ट के ये है एक नाजी सिंदे कौन है एक नाजी सिंदे है वो महाराष्ट के मुख्यमंत्री कौन से पार्टी से है ये ये सिवसेना पार्टी से ह तो महाराष्ट में सिवसेना पार्टी कार्यरत है जहां से मुख्य मंत्री कौन है एक नाच सिंदे है वो महाराष्ट के मुख्य मंत्री है स्तापना दिवस कब बनाया जाता है एक मही को तो स्तापना इसकी एक मही 1960 को की गई थी लोग सबा सीट कितनी है यहां की यह है 48 तो महाराश्ट की लोग सबा सीट कितनी है 48 है राज्य सबा सीट यहां की 19 है और विधान सबा सीट कितनी है 288 विधान सभा सीट है इसके अलावा यहाँ पे विधान परिशद भी है क्या है विधान परिशद भी है तो कितनी सीट है 78 जो है विधान परिशद की सीट है तो महाराष्ट में विधान परिशद भी है इसकी सीट भी आपको याद रखनी है 78 है लोक सबासीट यहां की 48 है राज्य सबासीट 19 है विधान सबासीट 288 है और विधान परिसद सीट है वो 78 है सिव सेना पार्टी है वो महरास्ट में वर्तमान में कारियरत है और मुख्यमंत्री कौन है यह है एक नात सिंदी महाराष्ट के मुख्य मंत्री है तो ये महाराष्ट से important point हुए बढ़ते हैं आगे उसका आंसर बताईए जल्दी से question देखिए answer बताईए question में दे रखा है बिहार की राजधानी कौन सी है ये देखिए बिहार में बिहार की राजधानी है वो कौन सी है option है बिहार की राजधानी है ये है पटना कौन सी है पटना बिहार की राजधानी है राजधानी कौन है याँ पे तो बिहार के राजधानी है ये है राजेंद्र विश्वनात अर्लेकर कौन है राजेंद्र विश्वनात अर्लेकर है वो बिहार की राज्यपाल है मुख्य मंत्री कौन है? नितिश कुमार जी है वो बिहार की वत्वान में मुख्य मंत्री है कौन सी पाटी से? जनता दल युनाइटेड से ये मुख्य मंत्री है नितिश कुमार जी स्तापना कब हुई थी बिहार की? 12 मर्च 1912 इस्वी में बिहार की स्थापना की गई थी लोग सबा सीट कितनी है 40 है बिहार की राजे सबा सीट 16 है विधान सबा सीट यहां की 243 है इसके अलावा विधान परिसद सीटें भी है बिहार में वो कितनी है 75 है तो कितनी है विधान परिसद सीट 75 है यह देख लिए जिए बिहार के important point जो exam में पूछे जा सकते हैं इन्हीं में से आपकी exam में question आने वाले हैं ऐसे ही question exam में पूछे जाते हैं तो class से बने रहिए class को last तक जरूर देखिए अगर आपने अभी तक class को like नहीं किया तो एक बार like कर दीजिए बढ़ते हैं आगे की question की और इसका answer बताईए question में क्या दे रखा है उत्तर परदेश की राजदानी कौन सी है यह देखिए उत्तर परदेश मेप में question दे रखा है उत्तर परदेश की राजदानी कौन सी है option है A. लखनाव B. पटना C. इलहाबाद C. और D. कॉल करता तो उत्तर परदेश की राजदानी कौन सी है तो इसका answer क्या होगा यह है लखनाव कौन सी है लखनाव है उत्तर परदेश की राजदानी है उत्तर परदेश की राज़ेपाल कौन है आनंदी पेन पटेल है यह उत्र प्रदेश की राज्य पाल है, मुख्य मंत्री कौन है? योगे आदिते नाद उत्र प्रदेश की मुख्य मंत्री है, कौन से पार्टी से? भार्टी जनता पार्टी से है ये और इसकी स्तापना कब हुई थी उत्र प्रदेश की? ये हुई थी 24 जनुवरी 1950 को उत्र प विधान सबा सीट यहां की है 403 कितनी है 403 यहां की विधान सबा सीट है इसके लावा यहां पे विधान परिसद है उसके सीट कितनी है यह है 100 उतर परदेश की विधान परिसद के सीट कितनी है 100 है विधान सबा सीट 403 है राज्य सबा सीट 31 है और लोग सबा सीट है वो 80 है य इससे उतर पर्देश से ये question बहुत बार बने है लोग सभासीट पूछी गई है विदान सभासीट भी पूछी गई है बढ़ते हैं आगे की question की ओर इसका answer बताईए answer जल्दी से comment करके बताईए क्या होगा answer question में क्या दे रखा है उडिसा की राजदानी कौन सी है तो उडिसा की राजदानी है वो कौन सी है ए इडानगर भी चननाईसी भूनेशर और डी कुलकता तो उडिसा की राजदानी है भूनेशर कौन सी है भूनेशर यहां की राजदानी है राजेपाल कौन है उडिसा के राजे पाल है ये है रगुवर्दास मुख्य मंत्री कौन है नवीन पतनाईग जी उडिसा के मुख्य मंत्री है स्तापना कब की गई थी एक अप्रेल 1936 में कब हुई थी एक अप्रेल 1936 में ये उडिसा देखी मेट में यहां पे लोक सभाशीट कितनी है? 21 है, राजे सभाशीट कितनी है? 10 है, और विधान सभाशीट कितनी है? 147 है, और पार्टी कौन सी है? बिजु, जनता, दल, पार्टी यहां पे कारियरत है आगे का क्यूशन देखिए और इसका आंसर जल्दी से कोमेंट करके बताईए क्या होगा इसका आंसर? गुजरात की राजदानी कौन सी है? आंसर क्या होगा? आंसर कोमेंट करके बताईए गुजरात की राजदानी कौन सी है? option है ए गांधी नगर वी भोपाल सी कुलकत्ता और डी अमरावती तो गुजरात की राजदानी है यह है गांधी नगर कौन सी है गांधी नगर है यहां पे राज्येपाल कौन है यहां के जो राज्येपाल है यह है आचारी देवगोर्थ मुखे मंत्री है भुपेंद्र पटे कौन है भुपेंद्र पटेल जो है गुजरात की मुख्यमंत्री है स्तापना कभ होई ती गुजरात की एक मईए 1960 में लोक सभाचीट कितनी है 26 है राज्य सभाचीट कितनी है 11 है और विधान सभाचीट यहां की 102 है कौन सी पार्टी यहां पे कारियरत है यहां भारतिय जनता पार्टी कारियरत है और मुख्य मंत्री है भूपेंद्र पटेल नेक्स्ट क्यूशन की और बढ़ते हैं इसका आंसर बताईए आंसर क्या होगा गोवा की राजदानी कौन सी है गोवा कहां पर है मैं अपने देखिए ये छोटा सा गोवा है खित्रपल की दरश्टी से सबसे छोटा राज़े है इसका आंसर क्या होगा गोवा की राजदानी कौन सी है ए पनजी बी भुपाल सी कुलकत्ता और डी अमरावदी तो इसका आंसर क्या होगा गोवा की राजदानी है पनजी कौन सी है पनजी है के लावा यहां के राज्येपाल कौन है कोवा के राज्येपाल है पी ऐस्री धरन पिल्लाई और यहां के मुख्यमंत्री है प्रमोथ सावंध कौन है प्रमोथ सावंध यहां के मुख्यमंत्री है स्टापना हुई थी 30 मई 1987 को लोग सबासीट कितनी है गोवा की 2 है राज्य सबासीट 1 है और विदान सबासीट यहाँ पे 40 है और पार्टी कौन सी है भार्तिय जनता पार्टी यहाँ पे कारियरत है और इसके मुख्य मंत्री कौन है प्रबोत सावन जी है यह गोवा के मुख्य मंत्री है नेक्स्ट क्यूशन क्यों बढ़ते हैं इसका आंसर बताईए क्यूशन देखिए और आंसर बताईए क्यूशन में क्या दे रखा है केरल की राजदानी कौन सी है आंसर क्या होगा जल्दी से आंसर कोमेंट करके बताईए केरल की राजदानी कौन सी है तो इसकी राजदानी कौन सी है ये है तिरुवनंद पूरम कौन सी है तिरुवनंद पूरम है केरल की राजदानी है राज्ये स्तापना दिवस 1 नौंबर 1956 को इसका स्तापना दिवस स्तापना के गई थी और लोग सबा सीट कितनी है यहां पर 20 यहां की लोग सबा सीट है केरल की राज्य सबा सीट यहां पर 9 है और विदान सबा सीट यहां पर 140 है और कौन से पार्टी यहां पर कारियरत है यहां भारतिय Communist Party कौनसी है भाटे Communist Party है ये केरल में कारीरत है और ये केरल देखिए मेप में ये केरल है यहाँ पे ये केरल से important point हुए बढ़ते हैं आगे की question की ओर तमील नाडो की राजदानी कौनसी है जल्दी से answer कमेंट करके बताईए तमील नाडो की राजदानी कौनसी है आँसर क्या होगा तमील नाडो की राजदानी कौनसी है आँसर क्या होगा इसका जल्दी से आँसर बताईए तो तमील नाडो की राजदानी है चन्नाई कौनसी है चन्नाई है यहाँ पे राज़ेपाल कौन है आरण रभी है ये तमील नाडो की गईती 26 जनौरी 1925 से में लोग सभा सीट यां पर 39 है और राज्य सभा सीट यां की 18 है और विधान सभा सीट यां की 234 है और कौन सी पार्टी यहां पर कारियरत है यह है द्रविड मुनेत्र कडगम कौन सी है डी-म के यहां की पार्टी है आगे बढ़ते हैं कौन सी है? Option आपके सामने जल्दी से कॉमेंट परके बताएए आंत्रप्रदेश की राजदानी कौन सी है? तो इसका आंसर क्या होगा? ये है अमरावती आंत्रप्रदेश की राजदानी अमरावती है यहां के राज्येपाल कौन है? यह है एस अब्दूल नजीर मुख्य मंत् और इसमें पार्टी कौन सी है यहां पर कारियरत यह है यूजन स्रमिक राईटू कांगरेश यहां पर कारियरत है स्तापना कब हुई थी आंदर प्रदेश की यह हुई थी एक अक्टूबर उन्नीसो तरेपनिस्वी में लोग सबाथ सीट यहां पर पत्चीस है राज्य और विधान परिसद सीट यहां पे भी विधान परिसद है कितनी है आंदरपरदेश की विधान परिसद सीट 50 है और यूवजन स्रमिक राइतू कांग्रेश यहां पे यह पार्टी है तो यह इससे important point हुए आंदरपरदेश से जो एक्जाम में पूछे जा सकते हैं कि विधान परिसद सीट याद रखो मुख्यमंत्र याद रखो लोग सबासीट राध्य सबासीट और यहां पे कौन सी पार्टी कारियरत है सारे point important है सब एक्जाम में पूछे जाते हैं इसका आंसर बताईए राजदानिया तो आपको सारी याद होगी आंसर कोमेंट किजिए की राजदानी कौन सी है option है रांची वी राइपूर सी लखनाव और डी भूनेशर तो जारकंड की राजदानी है यह है रांची कहा है रांची जो है जारकंड की राजदानी है राजदानी है राजजे पाल कौन है यह है सी पी राधा कृष्णन और मुख्यमंत्री कौन है हैमन सोरेन है ये जारकंड के मुख्य मंत्री है कौनसी पार्टी से है जारकंड मुक्ती मोर्चा पार्टी से है स्तापना की कब के गई थी जारकंड की पंदरा नॉवंबर 2000 में जारकंड की स्तापना के गई थी लोग सभा सेट कितनी है यहाँ पे 14 यहाँ की लोग सभा सेट है राज्य सभा सेट यहाँ की 6 है फिदान सभा सेट यहाँ की 81 है बढ़ते हैं आगे के क्यूशन क्यों करनाटक की राजदानी कौनसी है आंसर बताईए जल्दी से करनाटक की राजदानी कौन सी है तो इसका आंसर क्या होगा ये है बैंगलूरू कौन सी है बैंगलूरू जो है करनाटक की राजदानी है यहाँ पर जो राज्येपाल है ये है थावर्चेंद गहलोद मुख्यमंत्री कौन है सिधारमया कौन है सिधारमया यहां की मुख्य मंत्री है, स्तापना कभ हुई थी करनाटक की? यह देखे, एक नॉबर 1956 में लोक सबा सीट कितनी है? 28 है, राज्य सबा सीट कितनी है? 12 है, विधान सबा सीट 224 है, और इंपोटेंट जो है, विधान परिशत सीट कितनी है? 75 है, और कौन सी पार्ट है, जिस से मुख्य मंत्री है, सिधारमया. आगे बढ़ते हैं, क्यूशन देखिए, आंसर बताए जल्दी से, त्रिपुरा की राजदानी कौन सी है? और आपके सामने है, जल्दी से आंसर कॉमेंट तरके बताए त्रिपुरा की राजदानी कौन सी है? क्या होगा इसका आं इंद्रे सेन रेडी कौन है? इंद्रे सेना रेडी जो है, त्रिपुरा की राज़ेपाल है, मुख्य मंत्री यहां की मानिकसा है, स्ताप्ना हुई थी एक जनौरी 1972 में, और लोग सबाशीट यहां पे दो है, त्रिपुरा की, राज़े सबाशीट एक है, और विधान पार्टी कारियरत है, यह है भार्तिय जन्ता पार्टी जो है कारियरत है कि मन्त्री मानिक साथ 16 और यह देखें को भारत में राज़दानी कौन सी है तो ये है कुलकत्ता कौन सी है कुलकत्ता जो है पश्री मंगाल की राज़दानी है राज़ेपाल कौन है कुलकत्ता के ये है डोक्टर सी वी आनंद बोस कौन है आनंद बोस जी जो है पश्री मंगाल के है राज़ेपाल है मुख्य मंत्री कौन है यहा कितनी है पसी मंगाल की 42 है राज्य सबाशीट कितनी है 16 है और विधान सबाशीट यहां पर कितनी है यह है 204 में तो यह पसी मंगाल से जल्दी से कोमेंट करके बताईए मनिपूर की राजदानी कौनसी है और जल्दी से आंसर बताईए मनिपूर की राजदानी कौनसी है तो यह है इमफाल कौनसी है इमफाल जो है मनिपूर की राजदानी है राज्य पाल कौन है मनिपूर के यह है अनुसुया ओई के और मुख् तर्शेन जो है मनिपूर के मुख्य मंतरी है, कौन सी पार्टी से है ये? ये भारतिय जनता पार्टी से। इस्तापना कब हुई थी मनिपूर की? 21 जनुरी 1972 को. लोग सबा सीट कितनी है मनिपूर में? दो है, राज्ये सबा सीट यहां की एक है, और विदान सबा सीट जो है मन जान सबाज सीट है और ये मनिपूर की स्तिती देख लीजिए मैप में ये मनिपूर है यहां पर आगे बढ़ते हैं आगे का क्यूशन देखिए इसका आंसर बताईए जल्दी से आंसर बताईए नागा लेंड की राजदानी कौन सी है जल्दी से आंसर बताईए नागा लेंड की राजदानी कौन सी है और आपके सामने है इसका आंसर क्या होगा नागा लेंड की राजदानी है कोहिमा कौन सी है कोहिमा जो है नागा लेंड की राजदानी है रा थीज्टी एड़े स स्वाप्ना के गई थी एक डिसमबर dimro asking शेट कितनी है एक है राज्यशबाषीट कितनी एक है विदान सब्दाशिट कितनी 60 है और कॉन्सी पार्टी है national р consecutive प्रोगेसिव पार्टी कौन सी है नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोगेसिव पार्टी जो है ये नागा लेंड में अभी कारियरत है कौन है मुख्य मंतरी नेफ्यू रही हो है मुख्य मंतरी राज्ये पाल और रास्धानिया आपको चन्फर्म याद होनी चाहिए आगे बढ़ते प्रदेश की स्तती है मैप में देखिए कौन से देश के साथ में सीमा सांजा करता है कॉमेंट करके बताएए अरणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है तो अरणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है और आपके सामने है जल्दी से आंसर बताएए अरणाचल प्रद त्री विक्रम पर्णाई कोन है, त्री विक्रम पर्णाई जी जो है, यहां के राज्ये पाल है, मुख्य मंत्री कोन है, पैमा खांडू यहां पे मुख्य मंत्री है, स्तापना कब की गई थी, 20 फरवरी 1987 को, लोक सबा सीट यहां पे 2 है, राज्ये सबा सीट 1 है, विदान सबा 660 है और भारतिय जन्ता पार्टी यहां पे कारियरत है आगे बढ़ते हैं देखिये मighalie की राज़ना निबताइए यह देखिए मेब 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 भी आपको याद होना चाहिए कोन से राजे की कोन से स्थिति है कौन कोन से उसके पडोसी राज्य है, कौन से पडोसी देश से ये सीमा सांजा करते हैं तो मेब से आपको याद हो जाएगा इसलिए मेब दिया है, सारे राज्यों की अलग-लग स्थिती बताई है, तो इसका आंसर बताईए, मेघाले की राजदानी कौन सी है, ओप्शन आपके मेघाले की मुख्यमंत्री कॉन्राड संग्मा है स्तापना दिवस जो है 21 जनौरी 1972 में कब हुई ती स्तापना 21 जनौरी 1972 में लोक सबा सीट यहां के दो है राजे सबा सीट एक है विदान सबा 60 है और पार्टी कौन सी है नेशनल प्यूपुल्स पार्टी है कौन सी है नेशनल प्यूपुल्स पार्टी जो है मेघाले में कारियरत है आगे बढ़ते हैं असम की राजदानी अप्सन में असम देख लीजी असम की राजदानी क्यूशन दे रखा है असम की राजदानी कौन सी है आंसर बताएए जल्दी से असम की राजदानी कौनसी है उप्शन आपके सामने है तो आंसर क्या होगा असम की राजदानी कौनसी है तो ये है दिस्पूर कौनसी है असम की राजदानी दिस्पूर है राज्येपाल कोन है या पर गुलाब चंद्रकटारिया राज्येपाल है म विदान सभा सीटियां की 126 है और जो पार्टी कारियरत है वो है भार्टिय जनता पार्टी यहां पर कारियरत है जिससे मुख्य मंत्री है हिमंत विश्वस सर्मा आगे बढ़ते हैं इसका आंसर बताईए सिक्किम की राजदानी कौन सी है आंसर बताईए जल्दी से ओप्षन आपके सामने है सिक्किम की राजदानी कौन सी है तो इसका आंसर क्या होगा सिक्किम की जो राजदानी है यह है गंग टोग कौन सी है गंग टोग जो है सिक्किम की राजदानी है यहां पर राज्येपाल क 16 माई 19 75 इस्वे में लोग सबासीट यहां की एक है राजिय सबासीट एक है और विदान सबासीट यहां की 32 है اور पार्टी कोनसी है शिक्किम तरांतीकारी ओठा यह सिक्किम की जो पार्टी है जो यहां पे कार्यरत है जिसे मुख्य मंत्री कौन है प्रेम सिंग तमांग है, ये सिक्किम के मुख्य मंत्री है और ये देखिए मेप में सिक्किम, ये सिक्किम की स्तिती है आगे बढ़ते हैं, आप बढ़ते हैं केंदर साशिद परदेश के बारे में देखिए क्यूशन देखिए और आंसर बताईए क्या होगा इसका आंसर क्यूशन में देखा है जम्मू कस्मीर की राजधानी कौन सी है तो आंसर क्या होगा उप्सन आपके सामने है जल्दी से कमेंट करके बताईए जम्मु कस्मीर की राजदानी कौन सी है तो क्या होगा आंसर ये है स्रीन अगर स्रीन अगर जो है जम्मु कस्मीर की राजदानी है ये जो सीथ कालिन राजदानी है ये जम्मु है कौन सी है जम्मु है और गृष्म कालिन कौन सी है स्री नगर है यहां पे कौन होते हैं उप राज्य पाल होते हैं कौन होते हैं जम्मो कस्मीर में उप राज्य पाल होते हैं जो कौन है यह है मनो सीना जो है जम्मो कस्मीर के उप राज्य पाल है स्तापना कब हुई थी यह हुई थी 31 अक्टूबर 2019 में जम्मो कस्मीर की स्ताप आपना की गई थी के अंदर सासित प्रदेश के रूप में लोग सभासीट यहां की पांच है राजे सभासीट चार है और विधान सभासीट यहां पे 83 है तो यह जम्मु कस्मीर से इंपोर्टेंट पॉइंट हुआ यह देखिए मेप में जम्मु कस्मीर आगे बढ़ते हैं लदा की राजदानी कौनसी है आंसर बताईए लदा की राजदानी कौनसी है उप्सन आपके सामने आंसर जल्दी से बताईए उप्सन है ले है स्री नगर जमू और चंडीगर तो लदा की जो राजदानी है यह है ले है कौनसी है ले है जो है लदा की राजदानी है यहां पर उप राझ्यपाल होते हैं, जो कौन है? बीडी सर्मा है. कौन है लदाक के उप राझ्यपाल? बीडी सर्मा है. स्तापना कब की गई थी? 31 अक्टूबर 2019 को लदाक की स्तापना के लिशासिपाज 스र्द्यस के रूप में की गई थी. लोक सभासीत निया पर एक है. राज्य पेस के रूप में की गई थी लोग सभासीर यहां पर एक है राज्य सभासीर और विदान सभासीर यहां पर नहीं है आगे बढ़ते हैं चंडीगड की राजदानी कौन सी है यह चोटा सा चंडीगड है यहां पर हिंजाब और हरियानामिक के बीच में उसका आंसर क्या होगा चंडीगड की राजदानी कौन सी है उप्सन आपके सामने है जल्दी से आंसर बताएए चंडीगड की राजदानी है चंडीगड कौन सी है चंडीगड है यहाँ पे प्रसासक होते हैं कौन है प्रसासक बनवारी लाल पुरोईद है यह चंडीगड की प्रसासक है स्तापना संडिकर की स्टाफना की गई थी लोग सबासीट एक है और राज्य सबासीट और विदान सबासीट यहां पर नहीं होती है आगे बढ़ते हैं दिल्ली इसका आंसर आपको पता होगा सब कुछ जल्दी से आंसर बताईए दिल्ली की राजदानी कुन जी है तो यह है नई दिल्ली कौन सी है नई दिल्ली है यहां पर राज्येपाल कौन है यह है विने कुमार सकसेना और मुख्यमंत्री कौन है अर्विंद केजरिवाल जी है आम आदमे पार्टी से और दिल्ली के स्टापना कब की गई थी यह देख फरवरी 1902 ब्राण में से दिल्ली को राष्टिय राजदानी छेत्र अंचियार फोसित कर दिया गया। लोक सभासित यहां पर साथ है, राज्य सभासित तीन है और विदान सभासित यहां की सत्तर है। और यहाँ पे कौनसी पार्टी है? आहम आदमी पार्टी, यहाँ पे कारियरत है. आगे है, क्यूशन देखिए. इसका आंसर बताईए. क्यूशन में देई रखा है, दादर और नगर हवेली एवं दमन और दीव की राजदानी कौन जी है? आपके सामने जल्दी से आंसर बताईए. इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा, दमन क्या है? दमन यहाँ की राजदानी है. प्रसासक कौन है? प्रफूल पटेजी है, वो यहाँ की प्रसासक है. स्तापना कब की गई थी? 26 जनौवरी 2020 में इनकी स्तापना की गई थी. इनको एक किया गए था, दाधर और नागर हवेली, एवंदवन और दीब को. तो 26 जनौवरी 2020 में इसकी स्तापना की गई थी. लोग सबाशीट यहाँ पर दो है, राजे सबाशीट यहाँ पर नहीं है. आगे हैं लक्से दीब, इसका आंसर क्या होगा? युशन देखें और आंसर बताईए. लक्से दीब की राजदानी कौन सी है? उप्सन आपके सामने, जल्दी से आंसर बताईए. उप्सन दे रखें कावर्ती, दामन, खुदुचेरी और कोड़ प्लेयर. तो लक्से दीब की राजदानी है, यह है कावर्ती कौन सी है? कावर्ती जो है, लक्से दीब की राजदानी है, प्रसासक होते हैं, यहां पे तो कौन है? प्रफूल पटेल जी है, कौन है? लक्से दीब की प्रसासक प्रफूल पटेल है, स्तापना कब की गई थी? एक नौबर 1956 को लोग सबासीट यहाँ पे एक है, राज्य सबासीट और विदान सबासीट यहाँ पे नहीं है इसके इलावा देखिए, पुद्दुचेरी, इसका अंसर क्या होगा? कुशन देखिए, पुद्दुचेरी की राजदानी कौन सी है? इसका अंसर क्या होगा? यह है, पुद्दुचेरी है, यहाँ की राजदानी है, यहाँ पे उपराज्य पाल होते हैं, कौन है? तमील साही सोंदर राजन यहाँ की उपराज्य पाल है, स्तापना कब की गई थी? साथ परवड़ी 1963 में इसकी स्तापना की गई थी? लोग सबा सीट, राजे सबा सीट एक एक है, विदान सबा सीट यहाँ पे तीस है. यह बताईए, क्यूशन में दे रखा है, एंड मान और निकोबार दीप समय की राजदानी कौन सी है? तो कौन सी है? ओप्शन है, पोर्ट ब्लेयर, वी बुद्दुचेरी, सी कावर्ती, और डी दमन्तो अंड मान और निकोबार दीप समय की राजदानी है, यह है पोर्ट ब्लेयर. इनके यहां पर उपराजेपाल होते हैं, वो कौन है?े है देवेंद्र कुमार जूह सी, यहां के उपराजेपाल है, स्ताफना कब की गई थी? एक नॉम्बर उनीजिस सुच्पन में इसकी स्तापना की गई थी, लोक सबा सीट यहां पर एक है, राजे सबा सीट और विदान सबाशीट यहां पर नहीं है तो यह आज की हमारी class थी इस class में हमने कितने भी भारती, राजे और केंडर साशित परदेश थे, उनके बारे में basic जानकारी इस class में दी है तो आपको ये class कैसी लगी comment करके बता सकते हैं और आपने कितने आपको कितने राजू की, आपको राजदानिया याद थी, आपने कितने क्युशन सही के, अपना स्कोर भी बता दीजी और यही क्युशन एक्जाम में पूछे, पूछने वाला एक्जामी न, तो आपको यह सारी बेसिक चीज पता होनी चाहिए, तो मिलते हैं अगली क् तब तक के लिए राम राम टाटा बाई बाई